नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल INDIAN BIKE. दोस्तों वीडियो के आखिर में आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ो, वहां पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा।
Radeon 110 cc bike, commuter bike of the year edition, colour royal purple, front disc variant. तो दोस्तों आइए हम पहले फीचर्स के बारे में जानते हैं। 15% मोर माइलेज के साथ unique impact resistant design, long lasting Duralife engine, super strong box iron chassis, sturdy metal build with chrome accent, chrome bezel headlamp with DRL, car like speedometer, largest cushion seat, solid suspension with chrome shrouds, bigger wheels 18 inch, highest ground clearance and longest wheelbase, perfect seat height, pillion grab rail with carrier, lady pillion handle hook, USB charger spot, all gear self start, maintenance free battery, synchronized braking technology, side stand indicator with beeper, unbreakable turn signal mounting, full chrome metal exhaust, high performance Dura grip tyre. तो दोस्तों इसी के साथ इस बाइक में आपको मिल जाएगा 70 टू 75 किलोमीटर पर लीटर माइलेज। तो और भी बहुत कुछ है दोस्तों इस बाइक के बारे में, आइए अब हम डिटेल में जानते हैं। बाइक की फ्रंट सस्पेंशन में आपको यहाँ पर मिलता है telescopic oil damped shock absorber. Indian road condition के हिसाब से ये बहुत ही अच्छा है और बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है दोस्तों। आप अगर थोड़ा नज़दीक से देखते हो तो देखिए ये थोड़ा मोटा भी है। और इस बाइक की फ्रंट साइड में दोस्तों आपको मिलते हैं डिस्क। आपने कई बार मुझसे कहा है कि डिस्क वेरिएंट में आपको दिखाऊं तो अब ये आ चुका है। 240 mm dia disc front side में है दोस्तों अभी इस रेडियन मॉडल में। और इसमें जो आपको ब्रेक ऑयल का इस्तेमाल करना है हमेशा डॉट थ्री या फिर डॉट फोर। और साथ ही साथ दोस्तों इस बाइक में फ्रंट साइड में आपको मिलता है प्रीमियम 5 स्पोक एलॉय व्हील्स। ये बिल्कुल मैट ब्लैक फिनिशिंग है, अच्छा फिनिशिंग है दोस्तों। साथ ही साथ इसमें आपको मिलता है 2.75 into eighteen inch tubeless tyre, Dura grip tyre है दोस्तों फ्रंट साइड में। और इसकी जो परफॉर्मेंस है दोस्तों वेदर जैसा भी हो हमेशा टॉप क्लास रहेगा। देखिए टीवीएस के तरफ से आपको ये टायर दिया गया है। देखिए क्या बीट है, क्या काटिंग है फ्रंट साइड में। रियर साइड में भी दोस्तों सेम टायर है आपके लिए, ड्यूरा ग्रिप टायर। बाइक की रियर साइड में आपको यहाँ पर मिलता है fully chrome finish lady pillion handle with hook. साथ ही साथ दोस्तों ये जो सस्पेंशन है 5 step adjustable hydraulic shock absorber आपको यहाँ पर रियर साइड में मिलता है। दोनों तरफ ही सेम है दोस्तों। देखिए यहाँ पर स्टेप फाइव स्टेप एडजस्टेबल है ये सस्पेंशन। साथ ही यहाँ पर आपको मिलता है 110 mm drum internally expanding system. तो दोस्तों साथ ही साथ इस बाइक में आपको मिलता है सिंक्रोनाइज ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी और इसमें आपको मिलता है premium five spoke alloy wheels three into eighteen inch tubeless Duragrip tyre के साथ। और ये दोस्तों ये टायर भी ऑल वेदर टायर है, देखिए क्या फिनिशिंग है टायर की। इस बाइक में बी एस सिक्स इंजन आपको मिलता है दोस्तों। साथ ही साथ इस गाड़ी में सेल्फ स्टार्ट के साथ आपको किक स्टार्ट भी मिलता है। देखिए यहाँ पर किक स्टार्ट है, ये रहा वो हिस्सा। साथ ही इस बाइक में आपको जो साइलेंसर मिल रहा है दोस्तों, ये बी एस सिक्स एकदम नया साइलेंसर है और इसके ऊपर फुल्ली मेटल क्रोम फिनिश आपको मिलता है। ये जो मफलर है फुल्ली क्रोम है, दूर से देखने में बाइक बहुत ही अच्छा लगता है इस क्रोम फिनिशिंग के साथ। तो आइए दोस्तों अब हम इंजन के बारे में जानते हैं। Eco thrust fuel inject four stroke Duralife B S six engine आपको इस गाड़ी में मिलता है। Displacement 109.7 cc, maximum power 8.8 bhp at the rate 7350 RPM, maximum torque 8.7 newton metre at the rate 4500 RPM, bore 53.5 mm, stroke 48.8 mm, self and kick start both आपको इस बाइक में मिलता है दोस्तों। Transmission 4 speed constant mesh with multiplate disc इस बाइक में है। साथ ही साथ आप यहाँ पर देखिए राइडर फुटरेस्ट में यहाँ पर रबर का इस्तेमाल हुआ है और ये जो गियर पैटर्न है ना दोस्तों, यहाँ पर आप अच्छी तरीके से देख लीजिए, ऑल आप गियर आपको यहाँ पर मिलता है। फोर गियर है दोस्तों इस बाइक में, एकदम नीचे न्यूट्रल है यहाँ पर और ऊपर ऑल गियर आपको मिलता है वन टू फोर। बाइक की राइट साइड में यहाँ पर देखिए आपको मिलता है राइडर फुटरेस्ट में रबर और ब्रेक पैडल। साथ ही यहाँ पर आपको नीचे मिलता है सिंगल स्टैंड और एक डबल स्टैंड। और दोस्तों इस बाइक में यहाँ पर आपको मिलता है एक fully metal heavy build sari guard. यहाँ पर आपको एक लेडीज़ फुट रेस्ट भी मिल जाएगा इसी बाइक के साथ, इसमें इंस्टॉल अभी नहीं है। यहाँ पर आपको मिलता है एक fully fibre made chain cover, इसे आगे तक रखा गया है। और यहाँ पर आपको एक माड गार्ड भी मिलता है दोस्तों। और यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको मेंशन किया गया है टायर प्रेशर, आपको हमेशा इसी प्रेशर को रखना है, इससे माइलेज और ब्रेकिंग आपको हमेशा टॉप क्लास मिलेगा। साथ ही आप इस हिस्से को ओपन करके चेन को लूप भी कर सकते हो। दोस्तों इस बाइक में आपको जो सीट मिल रहा है, आप यहाँ से अच्छी तरीके से देखिए कितना नरम सीट है, लंबा सीट है, बहुत ही सॉफ्ट है दोस्तों ये सीट। सिलाई है देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से आप इसे देख सकते हो। और ये जो पैटर्न है सीट के ऊपर ये भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है देखने में अंडर सनलाइट। और साथ ही मैं आपसे कह दूं, देखिए दूर से सीट कितना लंबा, काफ़ी चौड़ा है, राइडर के लिए भी और पिलियन के लिए भी ये सीट बहुत ही अच्छा है दोस्तों। आप इसे लेके आराम से 60 किलोमीटर तक हर रोज़ ड्राइव कर सकते हो। और यहाँ पर आप देखिए आपको मिलता है पिलियन फुटरेस्ट में फुल्ली रबर, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों तरफ ही, तो इससे पैर कभी भी स्किड नहीं होंगे।
बाइक की रियर साइड में आपको यहाँ पर मिलता है पिलियन ग्रैब रेल विथ कैरियर। देखिए इसमें क्रोम का इस्तेमाल है और साथ ही यहाँ पर एक फाइबर लगाया गया है। आप अगर चाहो तो इसके ऊपर कुछ सामान भी आप कैरी कर सकते हो। बाइक की लेफ्ट साइड हैंडल बार में आपको यहाँ पर मिलता है फुल्ली रबर ग्रिप और साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ पर मिलता है क्रोम फिनिश क्लच लीवर और इसमें आपको स्विच में मिलता है high beam low beam switch, side indicator switch और नीचे हॉर्न स्विच और इस तरफ आपको येलो कलर के साथ मिलता है पास बाय स्विच। और दोस्तों इस बाइक की राइट साइड में आपको मिलते हैं फुल्ली रबर थ्रॉटल ग्रिप, साथ ही hand operated chrome finish brake और यहाँ पर आपको मिलता है लाइट ऑन ऑफ स्विच और नीचे सेल्फ स्टार्ट सिस्टम। इस बाइक में दोस्तों आपको मिलता है कार लाइक स्पीडोमीटर सिस्टम। आप हमेशा इकोनॉमी मोड पे बाइक को राइड कीजिए, इससे माइलेज आपको हमेशा बेहतर मिलेगा। और इसमें आपको मिलता है side stand indicator with beeper, एक सेफ्टी फीचर्स, ये की सेक्शन है दोस्तों। और इसमें आपको मिलता है क्रोम फिनिश हैंडल बार और इस बाइक में आपको एक यूएसबी चार्जर भी मिल जाएगा दोस्तों। ये जो टैंक है देखिए यहाँ पर आर लिखा गया है और इस पे आपको मिलता है क्रोम फिनिश पेट्रोल लीड और इसमें पेट्रोल कैपेसिटी है दोस्तों 10 लीटर्स। फ्यूल इंजेक्ट बाइक है, आपको इसमें माइलेज मिल जाएगा 70 प्लस। इस बाइक में आपको यहाँ पर मिलता है एक थाई पैड जो एक यूनिक है इस सेगमेंट की बाइकों में। देखिए दोनों तरफ है दोस्तों और यहाँ पर देखिए थ्री में लिखा गया है टीवीएस, तो एक यूनिक लुक है, इसमें भी क्रोम का इस्तेमाल हुआ है दोस्तों। इस बाइक में दोस्तों आपको मिलता है 12 volt 4 A H maintenance free battery. इसमें आपको मिलता है हेडलाइट पे 12 volt 35 by 35 watt multi reflector light with LED DRL 5 watt. Tail lamp पे आपको यहाँ पर मिलता है 12 volt P 21 by 5 watt light और चारों के चारों साइड इंडिकेटर्स दोस्तों अभी भी इसमें बल्ब है। दोस्तों बाइक में यहाँ पर देखिए आपको क्रोम मिल जाएगा और यहाँ पर लिखा गया है इको थर्स्ट ए फाइव और दोस्तों साथ ही यहाँ पर आपको थ्री में मिल जाएगा रेडियन लिखा हुआ, तो एक यूनिक है। और साथ ही दोस्तों इस बाइक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है 180 mm, curb weight 118 kg for this variant और एक showroom price 67,942 rupees now. तो दोस्तों इस बाइक को आप इसलिए खरीदोगे क्योंकि इसमें है synchronise braking technology, all gear self start system और साथ ही साथ बहुत कुछ। मैंने सब कुछ इस वीडियो में आपको डिटेल में कह चुका हूं। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। Thank you.